सर्दियों में स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ गया है या तो फेस पे भर भर के काले दाग धब्बे ब्राउन स्पॉट दिख रहा है तो इसे बना करके लगा लीजिए। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्किन का खूब सारा ध्यान आप लोग रख रहे होंगे। अगर सर्दियों में स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ चुका है, फेस पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, स्किन डल हो चुका है, फेस पे भर भर के काले दाग धब्बे दिख रहे हैं, झुर्रियाँ की प्रॉब्लम हो गई है, फेस पे बिल्कुल भी निखार नहीं है, तो इसे बना करके आज से ही लगाना शुरू करिए। अगर आप कोई अपने लिए अच्छी सी क्रीम देख रहे हैं तो उसे रख दीजिए साइड में, इसे आज से लगाना शुरू करिए। सात दिन में जो आपको रिजल्ट मिलेगा आप हैरान हो जाएंगे इसका रिजल्ट देख करके। यूज किया हुआ एक क्रीम है और अमेजिंग रिजल्ट देता है, जितना भी इसका तारीफ किया जाए उतना कम है। इसे लगाना शुरू करती हैं तो जो भी स्किन प्रॉब्लम आपके फेस पे है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। या तो आपका फेस टाइम से पहले लूज हो रहा है या तो काले दाग धब्बे है। तो बहुत सारी बातें हो गई है, इसे किस तरीके से बनाना है और कैसे लगाना है, सुबह लगाना है कि शाम को लगाना है, पूरी जानकारी आपको वीडियो में मिलेगी, तो बने रहिएगा। आप सभी के लिए एक क्रीम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप तीस पार कर चुकी हैं तो फिर सोचना नहीं है, इसे बनाकर आज से ही लगाना शुरू करिए। तो इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले एक साफ सुथरी बाउल ले लीजिएगा, उसमें पानी वानी ना लगा हो, अच्छे से धुल कर सुखा लीजिएगा, क्योंकि इसे हमें बनाकर स्टोर करना है। तो थोड़ा सा भी इसमें पानी वानी लगा रहेगा तो फिर ये बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। और इस क्रीम की जो मेन इंग्रेडिएंट है फ्रेंड, वो है चावल का माड़। बहुत सारा आप लोग का कमेंट आता है कि चावल का माड़ क्या होता है। तो देखिए, जब आप चावल पकाती हैं, पचास से साठ परसेंट जब चावल पक जाता है और उसके अंदर जो गाढ़ा सा वाइट पानी आपको दिखता है वही चावल का माड़ है, उसे ही आपको लेना है। ठीक है जी। ये आपकी स्किन को टाइट करता है, मुलायम बनाता है, स्किन को खूबसूरत बनाता है। फेस पे बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। चावल का माड़ कई तरीके से आप अपने फेस पे यूज कर सकती हैं। इसका क्रीम भी आप बना सकती हैं, फेस पैक में भी यूज कर सकती हैं, सीरम बना सकती हैं। जितनी भी कोरियंस होती हैं उन सब का ये सीक्रेट है चावल का माड़। तो आज हम इसी का यूज करके एक मैजिकल क्रीम तैयार करने वाले हैं। ऑल स्किन टाइप वाले इसे लगा सकते हैं और ख़ास करके जिनका स्किन टाइम से पहले लूज हो रहा है और फेस पे बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं, उनके लिए एक क्रीम अमृत है। तो इसे हम किस तरीके से बनाएंगे, सबसे पहले आपको तीन से चार चम्मच चावल का माड़ ले लेना है और दूसरे एक बाउल में आप उसमें से एक चम्मच निकाल लीजिएगा, बाकी को रख दीजिएगा साइड में। इसमें हमें ऐड करना है फ्रेंड दो से तीन चम्मच भर के एलोवेरा जेल। यहाँ पर आप प्लांट वाला एलोवेरा मत लीजिएगा, मार्केट वाला एलोवेरा जेल का यूज करिएगा। ठीक है जी। सबसे पहले हम इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे और डालकर मिक्स करेंगे ताकि ये पूरी तरह से गाढ़ा हो जाए। उसमें बहुत सारी सामग्री जाएगा जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। फेस के काले दाग धब्बे को भी हटाएगा, स्किन के डलनेस पे काम करेगा, स्किन के ड्राइनेस पे काम करेगा, फेस पे भर भर के ग्लो लेकर आएगा। तो सबसे पहले हम एलोवेरा जेल डालकर इसे मिक्स कर रहे हैं। इसका कलर अमेजिंग आता है फ्रेंड, जैसे लगता है मार्केट का कोई महंगा सा क्रीम है।
अगर हम anti aging cream market से लेने जाएं, इतना ज़्यादा कॉस्टली आता है कि मतलब हर कोई उसे परचेस कर ही नहीं पाता है, हर कोई नहीं उसे ले पाता है। तो ऐसे में हम परेशान हो जाते हैं, तो परेशान नहीं होना है। इस तरह का क्रीम आप घर पे तैयार कर सकती हैं जीरो रुपए के खर्च में। अब इसे मिक्स करने में बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया था, तो जो चावल का माड़ बचा था इसे बनाने के लिए हम एक हफ्ते का बैच तैयार कर रहे हैं। तो चार से पाँच चम्मच चावल का माड़ चाहिए, ठीक है जी। तो हम यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर ले रहे हैं। जो बाकी चावल का माड़ था इसमें हम डाल दिए हैं। डालकर अब इसे हमें स्पून से अच्छे से मिक्स करना है। इसका कलर आप लोग देख सकते हैं। और अगर इसे आप ज़्यादा गाढ़ा करना चाहते हैं तो इसमें एलोवेरा जेल और डाल सकते हैं। अगर इस तरीके से तैयार करना चाहते हैं तो फिर आप चार चम्मच चावल के माड़ में तीन चम्मच एलोवेरा जेल डाल दीजिएगा। इसका यही मेजरमेंट है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, जो कि ये मेरी गलती थी, मुझे नहीं डालना चाहिए। तो यहाँ पे मुझसे छोटी सी गलती हो गई थी, मुझे यहाँ पे बादाम का तेल यूज करना चाहिए था, लेकिन मैं यहाँ पे डाल दी हूँ नारियल का तेल, जो कि आगे आप लोग को बताऊंगी क्यों मुझे इसमें नारियल का तेल नहीं डालना चाहिए था। तो हम यहाँ पे एक चम्मच भर के लिए हैं coconut oil, जो हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, स्किन को सॉफ्ट बनाता है, मुलायम करता है और फेस के काले दाग धब्बे को भी ये हटाने में मदद करता है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं बिल्कुल चार से पाँच बूंद नींबू का रस। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके फेस पे दाग है, झाइयाँ है तो डालिएगा, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकती हैं। वैसे नींबू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज पाया जाता है, तो डालिएगा ज़रूर। अब इन सभी को हमें स्पून से अच्छे से मिक्स करना है। जैसे कि मैं बोली हूँ कि नारियल का तेल मुझे नहीं डालना चाहिए था, लेकिन मैं डाल दी हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं इस टाइम ठंड है और ठंड में जम जाता है। चाहे इसे हम गर्म करके भी डालें, लेकिन जब ये ठंडा होता है तो इस तरीके से गुठली सी बन जाती है। अगर नारियल के तेल के जगह पे मैं इसमें बादाम का तेल डाली हो, ये क्रीम देखने में और अच्छा लगता, लेकिन लगाने में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। लगाने में अच्छे से आपके फेस पे काम भी करेगा और इजीली लग भी जाएगा, लेकिन थोड़ा सा देखने में मतलब कि गुठली गुठली सा लग रहा है, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा। अगर आपके पास बादाम का तेल है तो coconut oil की जगह पे उसे भी ले सकती हैं। नहीं बादाम का तेल है तो विटामिन ई का कैप्सूल भी आप इसमें ले सकती हैं। दो से तीन ड्रॉप इसमें आप डाल दीजिएगा। इस क्रीम को आपको रात में भी लगाना है, दिन में भी लगाना है। अगर आप दिन में लगाना चाहती हैं तो फिर इसमें आप नींबू का रस मत डालिएगा, क्योंकि उसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है। लेकिन अगर आप इसे सिर्फ रात के लिए तैयार करना चाहती हैं तो फिर आप इसमें नींबू का रस एक आध बूंद ज़रूर डालिएगा, ठीक है जी। अब ये क्रीम बन गया है तो इस तरीके से कोई भी साफ़ सुथरी क्रीम की डिब्बी हो उसे धुलकर सुखा लीजिएगा और इसमें आपको भर लेना है। इस क्रीम को आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं कि ये ख़राब होगा। सारा सामग्री हम बिल्कुल अलग तरीके से लिए हैं तो ये ख़राब नहीं होगा। अब इसमें हम अच्छे से भर ले रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये थोड़ा सा coconut oil डाल करके मैं गलती की हूँ, ये पूरी तरह से गुठली सी बन गई है, देखने में अच्छा नहीं लग रहा है।
अब इसे हम अपने बेड पे रख लेंगे। देखिए, जब भी आप रात को सोने जाती हैं पूरे फेस पे लगाइए, लगाकर मसाज करेंगी तो ये स्किन के अंदर जाएगा। जो इसमें हम चावल का मार लिए थे वो फेस को यंग और खूबसूरत बनाता है, काले दाग धब्बे को रिमूव करता है। सिर्फ सेवन डे में ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके फेस पे कई गुना अच्छा रिजल्ट ये लेकर आएगा। स्किन को टाइट भी करेगा, ब्राइट भी करेगा और स्किन को यंग और खूबसूरत बनाने में मदद करेगा। अगर आप चालीस की हैं तो आप पैंतीस की लगेंगी अगर एक महीना कंटिन्यू इसे आप यूज कर लेती हैं तो। तो अच्छे से लगा करके अभी मैं दिखा रही हूँ, इसे आप अपने फेस पे लगाइएगा, हाथ पैर पे लगाइएगा। जहाँ का स्किन बहुत ज़्यादा डार्क पड़ गया है, अच्छे से लगा करके आपको ऐसे ही छोड़ देना है। पूरी रात ये फेस पे रहेगा, बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा कि आप अपने फेस पे कोई अलग सी क्रीम लगाई हैं। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, क्रीम बनाने का तरीका पसंद आया होगा। इस तरह का क्रीम मैं रेगुलर बेस पे शेयर करती रहती हूँ। जैसे ही मौसम चेंज होता है तो मैं अलग टाइप से एक शेयर कर देती हूँ। जैसे ही मैं इस क्रीम को बनाती हूँ आप लोग के लिए वीडियो तैयार कर देती हूँ। तो इस क्रीम को बनाइएगा, यूज करिएगा और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में देना मत भूलिएगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।